हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं my dear कि आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, व्यस्त होंगे और अपने तैयारी में जी जान से जुटे होंगे। My dear friends, आप सभी का स्वागत है आपके इस प्यारा सा प्लेटफॉर्म RANKERS ENGLISH EDUCATION पे। आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के आए हैं मेरे भाई, और ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो बेसिकली आपके Bihar Board के एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप सभी को पता है मेरे भाई कि हम लोग डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि अब की बार पंचानवे पार ये आपके दिमाग में रहना चाहिए मेरे दोस्त। तो चलिए मेरे भाई क्लास को स्टार्ट किया जाए। जरा ध्यान से देखना, एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से डिलीवर करूंगा मेरे भाई, अच्छे तरीके से आपके दिमाग में डालने की पूरी कोशिश करूंगा। अपना एनर्जी को मेंटेन करके रखना, एनर्जी को बना करके रखना, झुकने मत देना, अपने एनर्जी को कमजोर मत पड़ने देना मेरे दोस्त। जल्दी से इस वीडियो को अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दो, इसके बाद मैं क्लास को स्टार्ट करता हूं my dear. जल्दी से शेयर कर दीजिए अपने अपने ग्रुप में प्लीज, ताकि दूसरे बच्चों को भी अब फायदा हो सके। ठीक है मेरे दोस्त? यस, तुम लोग समझदार हो यार, पहले ही वीडियो शेयर कर दिए। ओके आइए भाई मेरे चार्ज में लगाओ। हम्म, ओए पागल चार्ज में लगाओ। चलो मेरे दोस्त जरा ध्यान से देखना, आज हम लोग बात करेंगे सर इस snake चैप्टर को लेकर की, क्योंकि आप सबों को इसमें बहुत ज्यादा डाउट है मेरे भाई। मैं एक एक चीज के ऊपर जिक्र करूंगा और जिक्र ही नहीं मेरे भाई, अच्छे तरीके से समझाने की मैं पूरी कोशिश करूंगा और हम सब लोग जी जान से मेहनत करेंगे। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है मेरे भाई। तो चलिए क्लास को स्टार्ट किया जाए। चलिए आइए बात करते हैं हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन की ओर आते हैं मेरे भैया। जरा ध्यान से देखना, क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है my dear, और सारा का सारा क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है मेरे भाई, हार मत मानना, अपने आप के अपने आप, अपना जो कॉन्फिडेंस है उसको लूज मत करना। इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस बना के रहना ना सर कि क्वेश्चन अगर नहीं भी समझ में आता है, अगर टिक करोगे तो आंसर सही टिक होना चाहिए। यस, इस तरह के कॉन्फिडेंस को मेंटेन करके चलना। आइए मेरे भाई, सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, एकदम प्यारा सा क्वेश्चन है, लल्लन टॉप क्वेश्चन है, और ये मेरे भाई आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। जरा ध्यान से देखना मेरे प्यारे दोस्तों, क्वेश्चन है who has been written the poem snake. ये जो snake चैप्टर है मेरे भाई, ये जो snake पोएम है, इसको बेसिकली किसने लिखा? ऑप्शन है आपके सामने John Donne, Kamala Das, D H Lawrence या फिर वॉल्ट विटमैन। आप सबको अच्छे तरीके से पता है मेरे दोस्तों, आप सब लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हो। जब कभी भी बात आती है इस चैप्टर snake को लेकर के, तो सर ये जो snake चैप्टर है ना, इसको लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था मेरे दोस्त, उस इंसान का नाम था D H Lawrence. C for China एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा।
सी फॉर चाइना एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है मेरे भाई, अब हम लोग जरा डिस्कस कर लेते हैं मेरे भैया, जरा ध्यान से देखना। जब बात आती है जॉन डन को लेकर के, तो जॉन डन जो है ना वो लिखने का काम किए थे sweetest love I do not go को। जब बात आती है कमला दास को लेकर के, तो कमला दास लिखने का काम की थी माई ग्रैंड मदर्स हाउस को। जब बात आती है वॉल्ट विटमैन को लेकर के मेरे प्यारे दोस्तों, तो वॉल्ट विटमैन साहब जिस चैप्टर को लिखने का काम किए थे उसका नाम था सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। मैं आपको बता दूं मेरे भैया कि ये जो वॉल्ट विटमैन है ये बेसिकली अमेरिका से बिलोंग कर रहे थे और इसके दो इंपॉर्टेंट बुक्स थे, एक का नाम है लिप्स ऑफ ग्रास और दूसरा है ड्रम टैप्स। जब हम बात करते हैं लिप्स ऑफ ग्रास को लेकर के मेरे भाई, तो लिप्स ऑफ ग्रास 1855 में पब्लिश हुआ था, लेकिन जब बात आती है, जब बात आती है ड्रम टैप्स को लेकर के, तो वो 1866 में पब्लिश हुआ था। सर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो मैंने आपके सामने डिलीवर किया। आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर करो, क्योंकि मैं पूरे एनर्जी के साथ हूं और आप भी पूरे एनर्जी के साथ जुटे रहना। सर एक एक कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में फिट होने चाहिए, जरा ध्यान से देखना मेरे भाई। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, अच्छा सा क्वेश्चन है, प्यारा सा क्वेश्चन है, जरा समझने की कोशिश करना। क्वेश्चन है मेरे भाई, D H Lawrence belongs to. D H Lawrence साहब बेसिकली कहां से बिलोंग करते थे? ऑप्शन है आपके सामने अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस या फिर जर्मनी। जरा ध्यान से देखना मेरे भाई, जब कभी भी बात आती है डीएच लॉरेंस साहब को लेकर के, तो आप सबको पता है कि सर जो डीएच लॉरेंस है ना वो बेसिकली बिलोंग कर रहे थे इंग्लैंड से, इसलिए बी फॉर बिहारी बाबू एकदम सही जवाब होगा। बी फॉर बिहारी बाबू एकदम करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई। यस, एकदम सही जवाब है। अब हम लोग बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एकदम प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सर क्वेश्चन लिखा हुआ है, वॉज it cowardice, क्या ये कायरता है? That I did not kill him, क्या ये कायरता है कि मेरे में ये हिम्मत नहीं थी कि उस सांप को जाकर के मार दूं? क्या ये कायरता है? क्या ये डरपो मतलब डरपोक का सिंबल है? मेरे भाई ये जो लाइन है वो बेसिकली कहां से लिया गया है? तो आपको पता है सर, सर आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हो कि, अ, ये जो लाइन है ना वो बेसिकली लिया गया है snake चैप्टर से। किस चैप्टर से मेरे भाई? snake चैप्टर से, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा B for Bihari Babu. B for Bihari Babu एकदम सही जवाब है मेरे दोस्त। जब बात आती है इस सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ को लेकर के, तो जरा सा मैं लिखता हूं ताकि आपके दिमाग में सटा सट सटा सट प्रवेश करता चला जाएगा। जब कभी भी बात आएगी सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ को लेकर के, तो इसको लिखने का काम किए थे उस इंसान का नाम था वॉल्ट विटमैन। वॉल्ट विटमैन। मेरे भाई मेरी स्पीड ज्यादा तो नहीं है ना?
स्पीड, चलो कोई बात नहीं, स्पीड में मेंटेन कर देता हूं, जरा ध्यान से देखना। वॉल्ट विटमैन का जो जन्म है मेरे भैया वो बेसिकली 1819 में हुआ था और इनका जो डेथ है वो बेसिकली 1892 में हुआ था। मैं आपको बता दूं मेरे भाई कि ये बेसिकली अमेरिका से बिलोंग कर रहा था। इसके दो इंपॉर्टेंट क्रिएशन थे, आप जल्दी से कमेंट में छापते रहना। एक का नाम था लिप्स ऑफ ग्रास, एक का नाम था मेरे भाई लिप्स ऑफ ग्रास जो कि पब्लिश हुआ था 1855 में, और दूसरा है जो था ड्रम टैप्स, ड्रम टैप्स मेरे भैया जो पब्लिश हुआ था 1866 में। तो ये जितना भी पॉइंट मैं लिखा हूं मेरे प्यारे दोस्तों, सारा का सारा पॉइंट आपके एग्जामिनेशन का फेवरेट पॉइंट है। आइए हम लोग आगे बात करते हैं, जरा ध्यान से देखना। जब हम बात करते हैं the soldier को लेकर के, तो आपको पता है मेरी जान कि ये जो the soldier है ना, ये लिखने का मतलब the soldier को लिखने का काम किए थे, उस इंसान का नाम था रूपर्ट ब्रूक। क्या नाम था मेरे दोस्त? Rupert Brooke. ये जो रूपर्ट ब्रूक साहब है मेरे प्यारे दोस्तों, इनका जन्म अठारह सौ सतासी में हुआ था और ये इस दुनिया को छोड़ करके चले गए थे 1915 में। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं मेरे भाई कि ये जो the soldier है उसका टाइप बेसिकली अपने आप में सोनेट है। तुम्हारे दिमाग में एक बात आएगा कि सर इस सोनेट का मतलब क्या होता है, सोनेट का रियल में मीनिंग क्या होता है, तो जरा ध्यान से देखना मेरे भाई। जब कभी भी बात आएगी सोनेट को लेकर के, तो सोनेट का मतलब होता है चार नहीं चौदह लाइन की कविता। अरे मेरे प्यारे, चौदह लाइन की कविता को हम लोग सोनेट बोलते हैं। और इस चौदह लाइन को बेसिकली दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक को बोलते हैं आठ लाइन और दूसरा को बोलते हैं छह लाइन। जब बात आती है आठ लाइन को लेकर के मेरे भाई, तो इसको बोला जाता है ऑक्टेव। जब बात आती है छह लाइन को, तो इसको बोलते हैं हम लोग सेस्टेट। मैं उम्मीद करता हूं मेरे भाई कि ये चीजें आपके दिमाग में सट्टासट घुसल होगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर, जरा ध्यान से देखना। आपको पता है फायर हिम को लिखने का काम किए थे, उस इंसान का नाम था केकी एन दारूवाला। दारू वाला, चाय वाला, तारी वाला, दूध वाला, गोबर वाला, चिपड़ी वाला, वो सारा का सारा इंडियन ही होते हैं, इसलिए केकी एन दारूवाला बेसिकली इंडियन पोएट थे। आइए मेरे भाई अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, who came to the water trough of the poet. भैया कवि का जो नाद था वहां पे कौन आया था? ऑप्शन है अ बेगर, एक भिखारी आया था, दूसरा है अ बॉय, एक लड़का आया था, तीसरा है snake, एक सांप आए थी या फिर आए थे, या फिर नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से छापो मेरे भाई, जल्दी से छापो। आपको पता है, अच्छा इतना लिखन, इतना लिखने का जरूरत नहीं। वाह हिमांशु कुशवाहा, बहुत अच्छे जा रहे हो, कोई बात नहीं है, क्योंकि कॉन्सेप्ट जब दूंगा तो आपको अच्छा लगेगा नहीं, ठीक है। चलो, क्योंकि आपको तो एक लाइन का आंसर मारने का आदत हो गया है। रे मेरे भाई, कैसे पढ़ना है ना ये तो आप लोगों को भी आता ही नहीं, ठीक है। केवल सटासट एक लाइन का जो आंसर देते हो इससे कुछ नहीं होगा, ठीक है। आइए, जब हम बात करते हैं सर कवि के वाटर ट्रफ के बाद वाटर ट्रफ के पास कौन आया था, तो आपका करेक्ट आंसर होगा मेरे भैया सांप आया था, इसलिए सी फॉर चाँद के पार चलो is the right answer. C for चाँद के पार चलो एकदम सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। क्वेश्चन लिखा हुआ है who was the second comer at the water trough, मतलब दूसरे स्थान पे, नाद के पास दूसरे स्थान पे आने वाले कौन थे? snake दूसरे स्थान पे आया, या फिर बॉय आया, या फिर स्पीकर, या फिर कह सकते हैं कवि खुद आए, या फिर अ मैंगूज। क्या लिखा हुआ है यार, कोई बदतमीजी का हद हो गया है। बताओ आप एक बात बताना मेरे भाई, एक बात बताना, एक बात बताना, आप जरा सोच के बताओ मेरे भाई, who was the second comer at the water trough, नाद के पास दूसरे स्थान पे आने वाले कौन थे? तो आपको पता है सांप पहले गया था नदी के पास, वो जो वाटर ट्रफ था मेरे भाई उसके उसके पास सांप पहले गया था, और दूसरे स्थान पे पैजामा में पहने हुए जा रहे थे खड़ा लेकर के कौन? तो डीएच लॉरेंस जा रहे थे। कवि खुद दूसरे स्थान पे आए थे मेरे प्यारे भाई, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चाँद के पार चलो, सी फॉर चाँद के पार, अरे सॉरी सॉरी, अरे तुम लोग पागल हो, नदी के पास सेकंड स्थान पे कौन आया? तो सेकंड स्थान पे तो कवि गए थे ना, पहले तो सांप वहाँ पे पहुँच गया था, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चाँद के पार चलो। अरे मेरे भाई सोच के जवाब दो यार, तुम लोग पी पा के आए हो क्या? अरे भैया कोई पिए तो नहीं हो, लग रहा है सब पी पा के आया है। अरे भाई तुम लोग से बच के रहना पड़ेगा, ठीक है। <laughs> आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है, what was the colour of the snake, सांप का कलर कैसा था? ऑप्शन है येलो ब्लैक, सिर्फ ब्लैक, या फिर गोल्ड, या फिर येलो ब्राउन। मेरे भाई जब आप snake चैप्टर पढ़ोगे, जिसको लिखने का काम किए थे डीएच लॉरेंस साहब, आपको पता है मेरे भाई जब डीएच लॉरेंस साहब लिखने का काम किए थे तो आप सब लोग अच्छे तरीके से जानते हो कि सर उसमें जो सांप होता है ना, सांप, उसका जो कलर है मेरे भैया वो बेसिकली येलो ब्राउन होता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा डी फॉर दोबारा गलत मत करना, डी फॉर दोबारा गलत मत करना। हिमांशु कुशवाहा एकदम गलत जवाब है मेरे भाई, उसका कलर था yellow brown, yellow yellow brown is the right answer. अरे तुम लोग बी दे रहे हो, ब्लैक, ब्लैक था क्या? येलो ब्राउन एकदम करेक्ट आंसर है मेरे भाई, येलो ब्राउन करेक्ट है।
यस, आइए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे प्यारे भाई, जरा ध्यान से देखना। Where from had the snake come, वो जो सांप है मेरे भाई वो बेसिकली कहां से आया था? तो आपके सामने ऑप्शन है एक तालाब से, एक घर से, एक दरार से, या फिर एक फील्ड से, एक खेत से। जरा एक बात बताना, वो जो सांप है ना वो बेसिकली एक फ्रीजर से होकर के आया था, एक दरार से होकर के आया था, बहुत पुराना दरार था, मैं अच्छे तरीके से पढ़ा चुका हूं, वहीं से निकल के आए थे मेरे भाई, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। सी फॉर चांद के पार चलो एकदम सही जवाब है मेरे भाई। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर आइए मेरे भैया। आप लोग जल्दी से कमेंट करके ये बताओगे कि डीएच लॉरेंस साहब का जन्म कब हुआ था और वो इस दुनिया को छोड़ करके कब चले गए थे। जल्दी से कमेंट करके बताओगे कि डीएच लॉरेंस साहब का जन्म कब हुआ था और वो इस दुनिया को छोड़ करके कब चले गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई, जरा ध्यान से देखना। While drinking water, the snake lifted his head like a, मतलब पानी पीने के दौरान, पानी पीने के दौरान वो जो सांप है वो सर को उठाता है और किस तरीके से सर को लिफ्ट करता है, किस तरीके से मूव करता है, किस तरीके से हिलाता डुलाता है। तो मैं आपको बता चुका हूं, जिस तरीके से कोई जानवर किसी नाद में जाकर के पानी पिया और नाद में जा, जा करके कोई जानवर पानी पीता है और पानी पीने के बाद जैसे ही सर उठाता है ना तो अजीब तरीके से सर को हिलाता डुलाता है, जीभ को अजीब तरीके से हिलाता डुलाता है। मेरे भाई वो जो सांप है ना वो बेसिकली, अ, किसके जैसे हिलाया डुलाया, एक पक्षी के जैसे, एक आदमी के जैसे, एक मतलब पशुओं के जैसे, या फिर स्क्विरल के जैसे। तो आपको पता है मेरे भाई कि वो जो सांप है ना अपने सर को ना, अपने सर को ना बेसिकली एक कैटल के जैसे हिलाया डुलाया, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। सी फॉर चांद के पार चलो एकदम सही जवाब है। सी फॉर चांद के पार चलो is the right answer everyone. Okay, इसका जन्म 1885 में हुआ था और इनकी जो डेथ है वो बेसिकली, वो बेसिकली 1930 में हुई थी। सारे चीज आपको पता होना चाहिए मेरे भाई, सब चीज पता होना चाहिए, तभी ना जाकर के आप क्वेश्चन को हिट करोगे, क्योंकि बोर्ड तो आपसे पूछ करके तो क्वेश्चन देगा नहीं, आपसे पूछ करके ये भी नहीं देगा अच्छा बताओ ना बउआ कौन सा क्वेश्चन डाले, वो तो कुछ पूछ सकता है ना, उसका मन होगा तो डेट ऑफ बर्थ पूछ देगा, कहाँ का रहने वाला है ये पूछ देगा, इसमें किसका जिक्र किया गया है ये पूछ देगा, कुछ भी पूछ सकता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। <clears throat> सर क्वेश्चन है the snake looked at the poet, वो जो सांप था मेरे भाई वो बेसिकली कवि पे बेसिकली किस तरीके से देख रहा था। तो मैं आपको बताया था कि वो जो सांप है ना वो कवि पे बड़ा तिरछी नजर से देख रहा था, तिरछी नजर से, और तिरछी नजर को इंग्लिश में हम लोग वैगुअली बोलते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा डी फॉर दोबारा गलत मत करना, डी फॉर दोबारा गलत मत करना मेरे भाई। क्लियर है मेरे प्यारे दोस्तों? मैं उम्मीद करता हूं मेरे भाई कि आपको हर चीज समझ में आती होगी। एक बार जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताओ एक बार जल्दी से मेरे को कमेंट करके बताओ मेरे भाई कि कहीं से कोई दिक्कत है। ऐसा तो नहीं कि मैं जो पढ़ा रहा हूं वो ज्यादा फास्ट है या फिर मजा नहीं आ रहा, मतलब सब चीज समझ में तो आ रहा है ना। एक बार जल्दी से कमेंट कीजिए और मेरे को बताइए, बस एक मिनट में आता हूं, प्लीज my dear जल्दी से बताओ। चलिए आइए। नहीं sir ji, okay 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 okay, चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है मेरे भाई, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन लिखा हुआ है मेरे, क्योंकि आपके पास टाइम कम है और जब टाइम कम है तो हम चाहते हैं कि आ, जल्दी से जल्दी आ, मतलब सेलेक्ट दिया जाए, ज़्यादा टाइम ना लगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, which month has been mentioned in the poem. आपका जो कविता है मेरे भैया, आपका जो कविता है उसमें बेसिकली किस महीने का जिक्र है। आपके पास जो कविता है the snake या फिर snake जो चैप्टर है, इसमें बेसिकली किस मंथ का जिक्र किया गया है। तो भाई गर्मी का एकदम जबरदस्त धूप होता है, गर्मी बहुत जबरदस्त होती है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो ना तो मई है, ना तो जून है, ना तो अगस्त है, इसका करेक्ट आंसर है सी फॉर चांद के पार चलो, जुलाई महीने का जिक्र है मेरे भाई, जुलाई महीने का जिक्र है, ठीक है। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा सर, क्वेश्चन है in Sicily black snakes are suppose to be innocent whereas the blank to be venomous. मतलब जो सिसिली है, सिसिली जो है मेरे भैया वो बेसिकली इटली में है, ठीक है। तो सिसिली में बेसिकली ये जो ब्लैक snake होते हैं ना, जो काले सांप होते हैं ना मेरे भाई, उसको बेसिकली इनोसेंट माना जाता है, बिल्कुल निर्दोष माना जाता है। वहीं अगर देखा जाए तो वहीं अगर देखा जाए तो उसी सिसिली में जो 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 गोल्ड होते हैं ना मेरे भाई, गोल्डन कलर का, उसको बेसिकली बड़ा जहरीला माना जाता है। इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा डी फॉर दिल्ली। वेनोमस मतलब जहरीला, ठीक है मेरे भाई, वेनोमस मतलब जहरीला, यस एकदम करेक्ट आंसर है। इसका सही जवाब होगा मेरे भाई D for Delhi. Next question की ओर बढ़ो। अगर कोई दिक्कत है मेरे भैया तो जरा ध्यान से इसको समझो, एक बार फिर से सुनो। In Sicily black snakes are suppose to be innocent. Sicily में ब्लैक सांप जो होता है ना, जो काला सांप होते हैं ना, उसको बेसिकली इनोसेंट माना जाता है, निर्दोष माना जाता है। वहीं अगर देखा जाए तो उसी सिसिली में जो गोल्डन कलर का snake होता है मेरे भैया, उसको काफी ज्यादा वेनोमस, काफी ज्यादा जहरीला माना जाता है, ठीक है मेरे भाई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। सर क्वेश्चन बड़ा जबरदस्त है, क्वेश्चन लिखा हुआ है what did the poet first thought to see that yellow brown snake. जैसे ही पोएट ने पहली बार सांप को देखा तो पोएट ने क्या सोचा? अच्छा, सांप को देखते ही पोएट ने क्या सोचा पता है? पोएट ने तुरंत सोचा कि इसको मार ही दिया जाए। पोएट ने सोचा इसको मार ही दिया जाए, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। सी फॉर चांद के पार चलो एकदम सही जवाब है। अरे मेरे भाई सबका जवाब सही आना चाहिए। तेरह का ए, अरे हिट नहीं रे, हिट नहीं रे, किल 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 का मतलब खत्म कर देना। जैसे ही पहले देखा ना तो उसके दिमाग में तुरंत आया पहले इसको खत्म करो, ठीक है, पहले इसको खत्म करो, टपका दो यहीं पे सांप को। इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। सुनो, एग्जामिनेशन हॉल में ना पहले ईमानदारी से और अच्छे तरीके से पूरे पेशेंस के साथ क्वेश्चन के ऑप्शन को पढ़ना भी जरूरी है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन आपको चकरा सकता है, ठीक है मेरे भाई। आइए क्वेश्चन है which tree has been mentioned in the poem. इस पूरे के पूरे पोएम में, पूरे के पूरे कविता में बेसिकली किस ट्री के बारे में जिक्र है? ऑप्शन है आपके सामने अकाउंट के बारे में, खाता के बारे में, सैंडल के बारे में, उन लड़की के सैंडल के बारे में, या फिर आ, कैरब ट्री के बारे में, या फिर बनियान के बारे में, बनियान जो आप पहनते हो, किस, किस आ, ट्री के बारे में जिक्र है? तो आपको पता है मेरे भाई कि ये जो चैप्टर है ना, इसमें जिस ट्री के बारे में जिक्र है मेरे भाई, उसको हम लोग कैरब ट्री बोलते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। सी फॉर चांद के पार चलो एकदम सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सर क्वेश्चन लिखा हुआ है what did the poet throw on the snake, what did the poet throw on the snake. भाई मेरे कवि जो है ना, कवि बेसिकली उस सांप पे कौन चीज फेंके, कौन चीज फेंके, थ्रो मतलब फेंकना, कौन चीज फेंके? ऑप्शन है स्टोन, एक, एक पत्थर, आ, या फिर क्लमसी लॉग यानी एक छड़ी, या फिर हिज शू, वो अपना जूते फेंके, या फिर स्टिक। जरा बताओ ना मेरे भाई। तो उसका करेक्ट आंसर होगा clumsy log, that means B for Bihari Babu, B for Bihari Babu एकदम सही जवाब है मेरे भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आइए। लॉग का मतलब होता है सर एक डंडा, ठीक है, डंडा फेंका था, आपको पता होना चाहिए, सब चीज पढ़ाया हूं। अगला क्वेश्चन है the poet compares the snake to. अच्छा जरा सोच के बताना, उस पूरे के पूरे चैप्टर में कवि बेसिकली उस सांप का तुलना किससे करते हैं, सांप का तुलना किससे करते हैं? ऑप्शन है फाल्कन, ईएमयू, ऑस्ट्रिच या फिर एल्बाट्रॉस।
अच्छे से पढ़ना सर, क्वेश्चन बड़ा जबरदस्त है और ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपको कंफ्यूज कर सकता है। सर क्वेश्चन है कि इस पूरे के पूरे पोएम में जो पोएट है वो सांप की तुलना किससे करते हैं? तो मैं आपको बता चुका हूं कि सर इस पूरे के पूरे पोएम में पोएट जो है ना सांप की तुलना बेसिकली एल्बेट्रॉस से करते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई डी फॉर दोबारा गलत मत करना। इस क्वेश्चन को मेरे भाई डी फॉर दोबारा गलत मत करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। अरे सब चीज समझ में आ रहा है ना? चलो आज अगर दिक्कत होगा तो फिर बड़ा मुश्किल है। कल आप लोग बोले कि सर प्रेपोजिशन का क्लास बड़ा बेकार रहा, कोई बात नहीं, उसको मैं फिर से करा दूंगा पूरी एनर्जी के साथ। Don't worry about that. यहाँ पे वरी के साथ हमेशा अबाउट का इस्तेमाल करते हैं, याद रखना, ठीक है। आइए, अच्छा क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन आ गया, जबरदस्त क्वेश्चन। क्वेश्चन देखो सर, क्वेश्चन लिखा हुआ है David Herbert Lawrence was born in. भैया डीएच लॉरेंस का पूरा नाम है डेविड हर्बर्ट लॉरेंस। इनका जन्म बेसिकली कब हुआ था? ऑप्शन है 1888, 1858, 1885 या फिर 1855। तो आप सबको पता है कि सर जब हम बात करते हैं डीएच लॉरेंस को लेकर के तो इनका जन्म जो है ना सर, डेट ऑफ बर्थ जो है ना सर वो बेसिकली 1885 में हुआ था, आप लोग खुद मेरे को बताए हो। और जब बात आती है इनके डेट ऑफ डेथ को लेकर के ना, तो ये बेसिकली 1930 को हुआ था। ये सारी चीज आपको पता होना चाहिए। सर एक बात बताए, किसी को बोलना नहीं, ये जो द व्हाइट पीकॉक है ना, हो द व्हाइट पीकॉक, ये जो द व्हाइट पीकॉक है ना, ये बेसिकली लिया गया है, मतलब लिखा गया है डीएच लॉरेंस के द्वारा। आपको एक बात और बताते हैं, ये जो द रेनबो आप लोग जानते होंगे, द रेनबो, ये भी लिखा गया है डीएच लॉरेंस के द्वारा। ये सारा का सारा चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, समझे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो, सी फॉर चांद के पार चलो इज द राइट आंसर। एक बार इस वीडियो को लाइक कर दो मेरे प्यारे भाई, ठीक है। आइए आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, David Herbert Lawrence was died in. भैया मेरे डीएच लॉरेंस साहब इस दुनिया को अलविदा कब बोल गए थे? डीएच लॉरेंस साहब इस दुनिया को छोड़कर के कब चले गए थे? ऑप्शन है 1925 को, 1915 को, आ, 1945 को या फिर 1930 को। तो अभी मैंने आपको बताया कि सर उनका जन्म हुआ था अठारह सौ, अठारह सौ, अठारह सौ, अठारह सौ पचासी को और ये इस दुनिया को छोड़ करके चले गए थे 1930 को, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा डी फॉर दोबारा गलत मत करना, डी फॉर दोबारा गलत मत करना, ठीक है मेरे भाई। आइए आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई। अगला क्वेश्चन है snake इज रिटन बाय. ये जो snake चैप्टर है मेरे भाई, ये बेसिकली किसके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन है आपके सामने W H Auden, T S Eliot, D H Lawrence या फिर जॉन डॉन। तो आपको पता है कि सर ये जो snake चैप्टर है ना, ये बेसिकली लिखने का काम किए थे डी एच लॉरेंस साहब, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। सी फॉर चांद के पार चलो, एकदम सही जवाब है। और जब हम बात करते हैं डब्ल्यू एच ऑडन को लेकर के, तो आप सबको पता है now the leaves are falling fast, W H Auden. Pulitzer prize 1948 में डब्ल्यू एच ऑडन को द एज ऑफ एंजाइटी के लिए दिया गया था। ठीक है मेरे भाई, आप सबको सब चीज पता ही है, ज्यादा इसको डिस्कस करने की जरूरत है भी नहीं। गॉट एवरीवन? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये है, in Sicily black snakes are considered blank. भैया सिसिली में आपको मैं बताया हूं कि जो सिसिली है मेरे भाई, वहां पे जो काले सांप है उसको बेसिकली निर्दोष माना जाता है, और जो गोल्डन कलर का सांप है ना उसको बड़ा जहरीला माना जाता है। तो आप बताना, क्वेश्चन है इन सिसिली, सिसिली में ब्लैक स्नेक्स आर कंसीडर्ड, जो काले सांप है उसको माना जाता है वेनोमस, जहरीला, या फिर, आ, या फिर हम कह सकते हैं इनोसेंट। तो आप बोलोगे सर काले सांप को ना बड़ा इनोसेंट माना जाता है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा B for Bihari Babu. B for Bihari Babu एकदम सही जवाब है मेरे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। सर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लूंगा, आप क्वेश्चन को पढ़िए, ठीक है। वैसे क्वेश्चन बड़ा इजी है, लेकिन जरा आप क्वेश्चन को पढ़िए और इसके बाद सटासट से आंसर दीजिए, please please my dear please. बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आप सबको पता है कि सर ये जो लाइन है ना, the voice of my education, मेरी शिक्षा की आवाज कहती है, अ सेड टू मी, मेरी शिक्षा की आवाज मेरे से कहती है, ही मस्ट बी किल्ड, कि अगर तुम में हिम्मत है तो उसे जाकर के टपका दो, मार दो। ये जो लाइन है मेरे भाई ये कहाँ से लिया गया है? तो आप सबको पता है कि ये सर ये जो लाइन है वो बेसिकली द snake से लिया गया है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। और आप सबको पता है जब हम बात करते हैं फायर हिम को लेकर के, तो इसको लिखने का काम किए थे के की एन दारूवाला, इसको लिखने का काम किए थे के की एन दारूवाला। ये बेसिकली इंडिया से बिलोंग कर रहे थे, ठीक है मेरे भाई। और इसका जो धर्म था ना मेरे भाई, इसका जो धर्म था वो बेसिकली पारसी था, और इसी पार्शियन को बेसिकली जोरोस्ट्रियन बोला जाता है, जोरोस्ट्रियन बोला जाता है। ये सारी चीजें आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है मेरे भाई। आइए अगले क्वेश्चन की ओर। अच्छा एक बात बताना, तुम जरा मेरे को एक बात कमेंट करके छापना कि सर डब्ल्यू एच ऑडन को, डब्ल्यू एच ऑडन को किसके लिए पुलित्जर प्राइज से सम्मानित किया गया था? जल्दी से छापो। डब्ल्यू एच ऑडन को, डब्ल्यू एच ऑडन को किस क्रिएशन के लिए बेसिकली पुलित्जर प्राइज से सम्मानित किया गया था? प्लीज my dear जल्दी से छापिए।
अब हम बात करते हैं एन एपिटाफ को लेकर के। तो आप सबको पता है कि सर एन एपिटाफ को लिखने का काम किए थे, उसका नाम था, आई I mean mean, उनका नाम था वॉल्टर, अल्टर नहीं, वॉल्टर डी ला मेयर। अच्छा, कोई कोई बच्चा को अल्टर बोल दोगे ना तो बड़ा गड़बड़ हो जाता है, ठीक है, कोई बात नहीं है। वॉल्टर डी ला मेयर, आप सबको पता है वॉल्टर डी ला मेयर को ना बेसिकली ऑर्डर ऑफ मेरिट से नवाजा गया था, ऑर्डर ऑफ मेरिट से नवाजा गया था। कब मेरे भाई? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि सर ऑर्डर ऑफ मेरिट से उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी को किसके द्वारा नवाजा गया था, तो इसका करेक्ट आंसर होगा queen Elizabeth, queen Elizabeth second के द्वारा, क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड के द्वारा एकदम सही जवाब होगा मेरे भाई। आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सर क्वेश्चन लिखा हुआ है, he lifted his head from his drinking as cattle do is written by. Sir वो जो सांप है ना वो बेसिकली पानी पीने के जस्ट बाद अपने सर को पशुओं के जैसे हिलाते डुलाते हैं। ये जो लाइन है मेरे भाई ये कहाँ से लिया गया है, मतलब कौन लिखा है? ऑप्शन है T S Eliot, D H Lawrence, Rupert Brooke या फिर जॉन किट्स। तो आप सबको पता है कि सर ये जो लाइन है ना वो सबसे पहली बात कि कौन लिखा है, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये लाइन लिया कहाँ से गया है। तो अगर आपसे पूछ दूं कि सर ये जो लाइन है ना वो कहाँ से लिया गया है, तो आपका जवाब होगा सर ये लाइन लिया गया है snake चैप्टर से। अब तुम्हारे दिमाग में बात आ गया होगा, अच्छा snake, इसका मतलब snake को लिखने का काम किए थे डी एच लॉरेंस, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा B for Bihari Babu, B for Bihari Babu एकदम सही जवाब है। सर ये जो टी एस इलियट है ना ये बेसिकली रोमांटिक पोएट कहलाते हैं। अरे यार कितना गजब बात बोल दी सर, अब तो मेरे को मजा आ रहा है। रोमांटिक पोएट कहलाते हैं। एक बात बताऊं आपको सर, एक बात बताते हैं, ये जो टी एस इलियट है ना जो बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना, हम उसी क्वेश्चन पे जिक्र करेंगे मेरे भाई, ठीक है। तो ये जो लामिया है, लामिया और हाइपेरियन दोनों क्वेश्चन ना आपके एग्जामिनेशन के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये दोनों के दोनों क्वेश्चन बेसिकली टी एस एलियट के द्वारा, छोड़ दो उसको, टी एस एलियट के द्वारा बेसिकली लिखा गया है, ठीक है मेरे भाई। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आवाज ज्यादा तेज तो नहीं है ना, मतलब ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सर क्वेश्चन लिखा हुआ है, the snake met the poet near his water blank. जो सांप जो है ना वो बेसिकली कवि को कब मिले, मतलब कवि को कहां पर मिले। ऑप्शन है बकेट के पास, वो जो बाल्टी होता है वहां पे, कुआं के पास, नदी के पास या फिर तालाब के पास। बताओ। तो आप बोलोगे सर कवि को ना वो सांप मिला था कहाँ पे, वाटर ट्रफ के पास। इसलिए वाटर ट्रफ मतलब नाद, वो जो नाद जो बना होता है ना, जैसे अपने लोग अश्विन का कि यहाँ पे जो नाद था पता है, हाँ वैसा ही नाद, ठीक है। तो मेरे भाई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे भाई C for China, that means water trough, that means water. Preeti गलत बता रहे हैं, Well, the snake met the poet near his water. तू लोग पागल है, कुआं के पास मिला था, तू वेल वेल चिपका रही और बोल रही गलत बता रहे हैं। अरे यार तुम क्या कर रहे हो? सी एकदम सही जवाब है सर, वाटर ट्रफ। अरे यार हद है, नहीं समझ में आया क्या? कौन मैं गलत बता दिया हूँ? पीछे वाला क्या? एक मिनट, नहीं ठीक तो है, क्या गलत है? ठीक है सब ठीक है। आजा, क्वेश्चन लिखा हुआ है, the speaker had a desire to talk to, जो कवि है मेरे भैया उसका इच्छा हो रहा था कि बात करे किससे? ऑप्शन है आपके सामने बिल्ली से, चूहा से मतलब कैट से, रैट से, स्कॉर्पियन से या फिर snake से। तो आप सबको पता है कि सर ये जो snake चैप्टर है डी एच लॉरेंस के द्वारा लिखा गया है, ये बेसिकली, ये बेसिकली सांप से बात करने की बात करते हैं। उनका इच्छा होता है कि मैं इनसे बात करूं, जाना बात करने की काटिए लेगा। इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई D for Delhi, D for Delhi एकदम सही जवाब है। ठीक है, डी फॉर दिल्ली एकदम सही जवाब है। प्रीति आपका गलत है। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन की ओर आइए। नेक्स्ट, हम ही को बोल रहे सर जी आप गलत बता रहे हैं, लो आ जाओ। A blank is mentioned in the poem snake. अच्छा एक बात बता, निम्नलिखित में से इस snake जो चैप्टर है इसमें बेसिकली किसको मेंशन किया गया है? ऑप्शन आपके सामने है मेरे भैया, mango tree, people tree, carob tree या फिर नन ऑफ दिस। तो मैं आपको बता चुका हूं कि सर ये जो, आ, snake चैप्टर है ना, ये जो snake चैप्टर है मेरे भैया, इसमें बेसिकली एक बहुत अच्छे ट्री के बारे में जिक्र है और इसका नाम है कैरब ट्री, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा C for carob tree, C for carob tree, C से कैरब ट्री। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। सर क्वेश्चन लिखा हुआ है 26 number question, the poet was blank wearing. अगर मैं आपसे पूछ दूं ना कि कवि कौन चीज पहना हुआ था तो आपको पता हुआ वो पजामे पहन लेता। <laughs> ठीक है, तो एक बात बताना जरा ध्यान से देखना मेरे भाई, the poet was wearing, poet जो है कवि है वो कौन चीज पहन के रखा था? ऑप्शन है पैंट, पैजामा, अंडरवियर या फिर नन ऑफ दीज। तो आप सबको पता है, आप सबको पता है कि सर इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो हो जाएगा B for Bombay, that means pyjama. Pyjama एकदम करेक्ट आंसर है। ठीक है, pyjama is the right answer sir. Next question की ओर बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा सर। क्वेश्चन लिखा हुआ है the poet had gone to the water trough to drink. अच्छा, जो कवि है ना, जो कवि है वो बेसिकली वाटर ट्रफ के पास जाते थे क्यों? जो कवि है ना वो नदी के पास क्यों जाते थे? अ, कौन चीज पीने के लिए? चाय पीने के लिए है, कॉफी पीने के लिए, वाटर मतलब पानी पीने के लिए, या फिर दूध पीने के लिए। एक बात बताना मेरे भाई, एक बात बताना, आप सब लोग अच्छे तरीके से जानते हो कि सर वो जो कवि है ना वो वाटर ट्रफ के पास जाएगा, पानी के नाद के पास जाएगा चाय पीने के लिए रे। अच्छा नादे है वो पानी के तो कॉफी पिएगा, दूध पिएगा? नहीं मेरे भाई, पानी पीने के लिए जाता था, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा सी फॉर चांद के पार चलो। सी फॉर चांद के पार चलो एकदम सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे भाई। अगला क्वेश्चन है 28 number question, the poet compares the snake to a blank bird albatross. एक बात बताना, वहां पे एक बर्ड के बारे में जिक्र है, एक पक्षी के बारे में जिक्र है, और मैं आपको बता दूं वो जो पक्षी होती है ना वो बेसिकली समुद्री पक्षी होती है। ये जो एल्बेट्रॉस है मेरे भाई ये बेसिकली समुद्री पक्षी है। तो आपसे जो क्वेश्चन किया है ना वो पूछा गया है कि सांप जो है ना मेरे भाई, कवि सांप का कंपैरिजन कहाँ के पक्षी से करते थे? ऑप्शन है नदी वाले पक्षी से, आ, ये जो समुद्री पक्षी से, या फिर पॉन्ड, या फिर वेल। तो आपका करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई वो जो कंपेयर करते थे वो समुद्री पक्षी से, that means B for Bombay. B for Bombay एकदम सही जवाब है। ठीक है, दारू पीने के लिए, लो इसमें दारू ऑप्शन में है रे, रे पागल है बता, सब पगलाई ले गेल। तो लोग पी के आता है ना तो वही सब जवाब देना स्टार्ट कर देता है। भट यार, आ जाओ क्वेश्चन को जरा पढ़ना मेरे भाई। क्वेश्चन लिखा हुआ है the snake came to the poet's water trough on a day. जो सांप है ना वो कवि के नाद के पास आया, कवि के जो पानी का नाद था वहां पे आया, लेकिन कब आया था वो वो मौसम कैसा था? हॉट, कोल्ड, रैनी या फिर नन ऑफ दिस। तो आप सबको पता है कि सर सांप न छटपटा के निकला था दरार से, क्या है उसको तरास लगा था, तरास। तरास का मतलब समझ में आया? बहुत ज्यादा जब प्यास लगता है ना तो उसको तरास बोलते हैं मेरे भाई। तो इसका करेक्ट आंसर होगा very very hot day, that means A for आओ कभी हवेली पे, ए फॉर आओ कभी हवेली पे। Yes my dear, next question you have, question है in blank according to the poem, सुनना सुनना क्वेश्चन सुना, in black sorry in blank according to the poem snake, black snakes are considered innocent. अच्छा, कहा मतलब कवि के अनुसार किस जगह पे या फिर कहा जो सांप है ना वो भी काले सांप जो है उसको बेसिकली काफी ज्यादा निर्दोष माने जाते हैं। अपने गांव में क्या होता है मेरे भाई, अपने गांव में होता है कि अगर सांप ना करिकवा है तो आदमी समझ ओ बड़ा जहरीला हो, लेकिन वो जो वहाँ है ना ये सिसिली में, सिसिली में तो सिसिली में है मेरे भैया कि वहां पे जो काला सांप होता है उसको बोलता है ये बड़ा अच्छा आदमी है, और जो गोल्डन कलर का है समझता है वो बड़ा जहरीला है। इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई छह फोर, ये छह लिखा हुआ है, बी लिखना चाहिए पागल को तो छह लिखते हैं। रुक जा इसको सही करते हैं, रुक जा मेरे भाई, मेरे पास सब जुगाड़ है। ए, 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 अरे अरे भाई रुक जा, नहीं होगा, लो कोई बात नहीं है, सिसली एकदम सही जवाब, ठीक है। आइए आगे सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है 31 number question. This is very important question my dear, it's very important question. Question समझना, क्वेश्चन लिखा हुआ है the poet had a blank to fill with. अच्छा, पोएट के पास ऐसा कौन चीज था जिसमें वो कोई चीज भरता था? ऑप्शन है आपके सामने पीचर, एक घड़ा था, या फिर एक बाल्टी, या मग, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दो मेरे भाई, उसके पास ना, आई I mean mean, उनके पास एक पीचर था, पीचर मतलब घड़ा था, और उसी में वो पानी भरते थे, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई ए फॉर आओ कभी हवेली पे, ए फॉर आओ कभी हवेली पे, ठीक है मेरे भाई। अब तुम लोग ये मत बोलना ए फॉर आ रहा हूं सर हवेली पे, तमीजी मत करना, ठीक है। आइए 32 number question, this is very important question for you guys. The speaker considered himself, सुनो क्वेश्चन जरा अच्छे से पढ़ो, अच्छा लगना चाहिए। The speaker considered himself the blank comer. Speaker ना खुद के बारे में सोचते हैं कि मैं वहां पे जाने वाला, जाने वाला कैमा आदमी है, आई मीन किस स्थान पे आता हूँ, सेकेंड स्थान, थर्ड स्थान, फर्स्ट, या फिर इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस। तो आपको पता है पहले स्थान पे सांप पहुंचा था और दूसरे स्थान पे ये पहुंचा था, यानी ये सेकेंड कमर हुआ। कमर मतलब आने वाला, कमर मतलब तू लोग गलत मत सोचना, कमर मतलब आने वाला, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा मेरे भाई ए फॉर आओ कभी हवेली पे, ए फॉर आओ कभी हवेली पे एकदम सही जवाब है। सी, अरे तू लोग पी ले ले की, अरे क्वेश्चन तो पढ़ लेती कम से कम। क्वेश्चन क्या है? The speaker considered himself, speaker ने, कवि ने खुद को माना कि वो जो है ना वाटर ट्रफ पे जाने वाला कैम आदमी था। तो पहले तो सांप पहुंच चुका था ना, तो ये दूसरा इंसान हुआ ना मेरे भाई। अरे यार तुम लोग गलत जवाब दे रहे हो ना, सीमा गलत जवाब है मेरे भाई। फर्स्ट नहीं होगा ना, सेकंड कमर हुआ ना, कमर मतलब आने वाला, वो वहां पे आने वाला सेकंड है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर होगा ए फॉर एप्पल। आप लोग कहाँ हो? मैं सुनो एक कहानी सुनाता हूँ। देखो सांप भी जा रहा था पानी पीने के लिए और कवि भी जा रहे थे पानी लाने के लिए, ठीक है। लेकिन जब सांप जाइए रहे, मतलब कवि जा ही रहे थे ना, कि उससे पहले ही सांप वहां पे पहुंच गया, सांप उससे पहले ही पहुंच गया ना, अरे सांप उससे पहले ही पहुंच गया ना हो। तो सांप जब सांप पहले पहुंच गया तो सेकंड स्थान पे कौन पहुंचा होगा? कवि खुद पहुंचे हैं ना। हद है यार।
तो गलत कैसे हो रहा है सीमा, बताओ यार। आ जाओ आगे, 33 नंबर क्वेश्चन, कोई बात नहीं है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन लिखा हुआ है D H Lawrence was, D H Lawrence basically क्या थे? ऑप्शन में fiction writer, a poet, a short story writer या फिर ऑल ऑफ दीज। तो आपको एक बात पता है कि सर जो, अ, कवि जो है ना वो बेसिकली ऑल ऑफ दीज थे, मतलब फिक्शन राइटर भी थे, कवि भी थे और शॉर्ट स्टोरी राइटर भी थे, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी फॉर दोबारा गलत मत करना तुम लोग, डी फॉर दोबारा गलत मत करना, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आइए, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आओ माय डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, a snake appears on a water trough. ध्यान से सुनना क्वेश्चन को, a snake appears on a trough of the blank to sip water. मतलब सांप जो है ना मेरे भाई किसके ट्रफ पे आया था, किसके नाद के पास आया था? ऑप्शन है डॉक्टर के, टीचर के, पोएट के या फिर नन ऑफ दीज। तो आप सबको पता है ना कि वो जो सांप है मेरे भैया वो कवि के वाटर ट्रफ पे गया था, इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी फॉर चांद के पार चलो, सी फॉर चांद के पार चलो is the right answer everyone. और मेरे भाई मैं उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी, पूरी एनर्जी के साथ पढ़ाया हूं और एक एक चीज को एक्सप्लेन भी किया हूं मेरे भाई। अब आपका काम क्या है, जो पीडीएफ मैं शेयर करूंगा आपके टेलीग्राम चैनल पे उसको एक बार पुनः मतलब एक बार फिर से रिवीजन करना ताकि आपके हर एक कॉन्सेप्ट का क्लैरिटी हो सके मेरे भाई। मैं उम्मीद करता हूं माय डियर कि आप सब लोगों को अच्छा लगा होगा, बहुत अच्छा लगा होगा, लगा होगा। बस आपसे सिर्फ इतना सा रिक्वेस्ट है कि बता दीजिए कि 34 क्वेश्चंस हम किए हैं, इस 34 में से आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। प्लीज माय डियर जल्दी से बताओ इस 34 में से आप कितने क्वेश्चंस को सही कर पा रहे हो, ठीक है भाई। मेरा फोन दो, जल्दी से बताओ मेरे।
आज की सभा को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं मेरे भाई, और कल के क्लास में हम लोग मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and good night. Sir जी हाँ बोलिए, आवाज नहीं आ रही है, अब चली गई होगी। हाँ कुमार साहब तुम टॉपर बना, तुमको मिलेगा अब एगो अवार्ड, तुमको मिलेगा, तुमको मिलेगा Nobel prize, don't worry, Nobel prize, ठीक है। बाय एवरीवन। उतना मत उसको ही करो, रहने दो, एक बार निकाल दिया तो रहने दो फिर।